हाँ तो दोस्तों, Shree Cement के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Shree Cement के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे जो रेवेन्यू का नंबर है वो 7% से बड़ा है और ये नंबर आया है 3637 करोड़। लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 17% से गिरी है और ये नंबर आया है 482 करोड़ पे। देखिए, जो लगातार ये जो रॉ मटेरियल का कॉस्ट है वो लगातार जो है कंपनी का बढ़ रहा था, उसी की वजह से ये इम्पैक्ट हमें देखने को मिल रहा है। देखिए, हमने अल्ट्राटेक सीमेंट के अंदर भी ये प्रेशर हमें देखने को मिला था, फिर उसके बाद में जब दिग्विजय सीमेंट के नंबर आए थे तो तभी भी हमें ये प्रेशर देखने को मिला है। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो ज़्यादा रेवेन्यू चेंज हमें होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सिर्फ 2% की ग्रोथ हमें रेवेन्यू के नंबर्स में देखने को मिल रही है। और जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 23% से गिरी है और ये नंबर आया है 482 करोड़ पे। तो ऑल ओवर अगर हम देखेंगे जो प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे गिरी है ये मार्केट को नेगेटिव लग सकती है। तो देखिए, 24,724 पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है और लगभग 32,000 का इसका ऑल टाइम हाई है। तो यानी कि ऑल टाइम हाई से ऑलरेडी 25% ये स्टॉक गिर चुका है। देखिए, मुझे लगता है कि ये जो प्रॉफिटेबिलिटी कम आई है ये चीज़ें ऑलरेडी फैक्टर इन है, क्योंकि मार्केट को पता है कि रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ रही है तो ये प्रॉफिटेबिलिटी कम ही आएगी और ये प्रॉफिटेबिलिटी पिछले क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कम ही होगी। मुझे लगता है ये मार्केट को पहले से पता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सेलिंग प्रेशर मंडे के दिन रह सकता है। मुझे लगता है कि लगभग 5 से 6% का हमें करेक्शन देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद में एक अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, मैं होप करता हूं कि Shree Cement के Q3 के नंबर्स के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.